Hello firefighters, today we are going to take about the classification of fire and extinguishment method of fire. आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है सबसे महत्वपूर्ण, आग का वर्गीकरण और उस आग को बुझाने के जो मेथड है वो। तो ध्यान से एक एक कंसेप्ट को क्लियर करते हुए इन चीजों को समझेंगे और कंटिन्यू लगातार बने रहे क्लास के अंदर। तो स्टार्ट कर लेते हैं हम टॉपिक को। हमारा टॉपिक हो जाता है Classification of Fire. सबसे पहले हर एक इंसान के माइंड के अंदर एक ही क्वेश्चन आ जाता है कि आग का जो वर्गीकरण है वो रियल के अंदर किया क्यों जाता है। देखिए, इसलिए किया जाता है क्योंकि हर स्थान के ऊपर जो आग है ना वो अलग-अलग होती है। Different places, different burning materials. किसी स्थान के ऊपर ऑयल fire है, किसी पे सॉलिड पदार्थ के अंदर आग लगी है, किसी स्थान के ऊपर गैस के अंदर है। तो जाहिर सी बात है हर प्रकार की आग को बुझाने के लिए हर प्रकार का मेथड काम नहीं लिया जाता है। उसके ऊपर स्पेशल जो मेथड होते हैं उन्हीं का यूज ले सकते हैं और उनके ऊपर जो सुटेबल फायर एक्सटिंग्विशर्स होते हैं या सुटेबल जो फायर एक्सटिंग्विशिंग मीडिया होता है उसी के माध्यम से आग को बुझाते हैं। तो इसी कंसेप्ट को समझने के लिए हमने क्या कर दिया, इसका वर्गीकरण कर दिया ताकि फायर फाइटर को किसी भी समस्या का सामना ना करना पड़े। क्लियर है? सबसे पहले कंसेप्ट यही आ जाता है कि इसका वर्गीकरण कितने प्रकार से किया गया। इसमें हम बात करें तो आग का जो वर्गीकरण है, there are five types of fire. आग जो है मुख्य रूप से कितने प्रकार से वर्गीकरण किया, पांच प्रकार से मुख्य रूप से वर्गीकरण किया। अब इन पांचों प्रकारों को हमें बात कर लेते हैं। सबसे पहले आ जाती है ए क्लास। इस ए क्लास की आग को हम सॉलिड fire के नाम से भी जानने का काम करते हैं। Fire involving solid material normally have an organic nature in which the combustible sorry combustion occur with formation of glowing embers. यानी कि सॉलिड जो पदार्थ की हमारी जो आग होती है उसके अंदर लकड़ी, कागज, कोयला, प्लास्टिक या बोल सकते हैं प्रकृति के अंदर जो मुक्त अवस्था के अंदर पाए जाते हैं वो किस कैटेगरी के अंदर, ए क्लास की कैटेगरी के अंदर रखे जाते हैं। ये जितने भी ए क्लास की कैटेगरी के अंदर बर्निंग जो मटेरियल्स है वो दहन के साथ में चमकते जो अंगार है वो बनाने का कार्य करेंगे। सबसे बड़ी पहचान इसकी हो जाती है यही। क्लियर है? तो इसको हम किस नाम से, सॉलिड fire के नाम से जानने का काम करेंगे।
इसके एग्जाम्पल आपको बताई दिए हैं। एग्जाम्पल अगर बात करें तो वुड विदाउट मेटल, बिना धातु के लकड़ी, पेपर हो गया, कोल हो गया, प्लास्टिक हो गया, रबड़ हो गया, ये सारे के सारे किसमें ए क्लास की कैटेगरी के अंदर रखे जाते हैं। अगली आ जाते हैं B class. B class fire जो होती है हमारी, वो कौन सी कैटेगरी होती है? लिक्विड fire के नाम से जिसको जाना जाता है। Fire involving all flammable liquid, जितने भी जो ज्वलनशील द्रव्य होते हैं, चाहे डीजल की बात करें, पेट्रोल, केरोसिन, रंग, पेंट, ग्रीस, नेप्था, अल्कोहल, ये सारे के सारे इसी के अंदर आते हैं। Flammable liquid and liquefiable solids such as oil, alcohol, grease, wax and fat, ये सारे के सारे किस कैटेगरी के अंदर आ जाते हैं? वो आ जाते हैं जी बी क्लास की श्रेणी के अंदर देखने को आपको मिलेंगे। अगला आ जाता है सी क्लास। सी क्लास जो आग होती है जिसको हम गैस fire के नाम से जानते हैं। C class fire involving flammable gases such as propane, butane, LPG and CNG. जितनी भी हमारी ज्वलनशील जो गैसेज है, LPG, CNG, butane, propane, acetylene, hydrogen, ये सारी की सारी किस कैटेगरी में? सी क्लास की जो कैटेगरी है उसके अंदर रखने का काम हम करते हैं। क्लियर? अब बात करते हैं डी क्लास के ऊपर। डी क्लास fire क्या होती है अपनी? डी हो जाती है जी fire इन्वॉल्विंग मेटल्स। इसके अंदर जो धातुएं हैं वो आ जाती हैं, जैसे मैग्नीशियम हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, जिंक हो गया, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, थोरियम हो गया, ये सारे के सारे किसमें? डी क्लास की कैटेगरी के अंदर रख लेते हैं। पांच नंबर पे आ जाता है के क्लास fire, जिसको हम किचन की आग के नाम से भी जानते हैं। K class fire involving cooking oil, ठीक है, जो खाना जो पकाया जाता है रसोई घर के अंदर, अगर उस तेल के अंदर आग लग जाती है तो उसको किस कैटेगरी में? के क्लास की कैटेगरी के अंदर कैटेगराइज करने का कार्य किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है एक्सटिंग्विशमेंट ऑफ fire. आग को बुझाने के जितने भी जो मेथड हैं वो कौन कौन से हो जाते हैं और उस मेथड से किस तरीके से आग को बुझाया जाता है। In one or more of this element of fire are removed, अगर हम आग में से एक या एक से अधिक तत्व को हटा देंगे, the fire will be extinguished, आग जो है वो क्या हो जाएगी? बुझ जाएगी। और किस प्रकार से बुझेगी वो सारे के सारे मेथड इसमें नीचे आ जाते हैं। सबसे पहले आ जाएगा अपना कौन सा फर्स्ट जो एलिमेंट हो जाता है, इसके अंदर होता है क्या?
टेम्परेचर। और इस टेम्परेचर को कम करने का काम किया जाता है या फिर उसको घटाने का काम करता है किसके माध्यम से? पानी के माध्यम से। तो पानी के माध्यम से टेम्परेचर को कम करना क्या कहलाएगा? Cooling method. तो कूलिंग जो मेथड है वो क्या हो जाता है, इसमें removal of heat from the scene of the fire is now as a cooling. जो आग का सीन है उसमें से हम क्या करते हैं, हीट को हटाने का काम करते हैं या कम करने का काम करेंगे, उस मेथड को क्या कहलाएगा? कूलिंग मेथड, या बोल सकते हैं शीतलीकरण। उसको शीतलीकरण के नाम से जानने का काम हम कर लेते हैं। क्लियर? अगले पे आ जाओ भाई। अगला आ जाता है, जब भी आप शीतलीकरण करने का काम करेंगे तो इसमें किस तरीके से आग बुझेगी, कुछ मोटे मोटे पॉइंट की तरफ मैं बात कर लेता हूं। While applying water on the fire, some of water is converted to the steam, further the steam help to the smoother. जब आपने आग के ऊपर पानी डाला तो कुछ जो पानी है वो किसका रूप ले लेता है? भाप का। और वही भाप जो है वो स्मूथरिंग मेथड से या बोल सकते हैं ऑक्सीजन की सप्लाई भी कट करने का काम करती है, और साथ में पानी जो है वो हीट को ठंडा करने का काम भी करता है, क्योंकि वो हीट को अब्जॉर्ब भी करेगा, ठंडा भी करेगा, और जो ऑक्सीजन की सप्लाई होती है उसको भी कट करने का काम करता है। तो इस तरीके से आग को बुझाने का कार्य करता है। क्लियर है? अगले पॉइंट की अगर हम बात करें, therefore first step in cooling is to accelerate the speed with which heat is removed from the fire. जो बढ़ती हुई जो हमारी आग होती है, जो ही हमें तेजी से उसके ऊपर पानी डालने का काम करते हैं तो बहुत ही शीघ्र अति शीघ्र वो भी क्या करेगा, उस हीट को अब्जॉर्ब करने का काम करेगा, सोखने का काम करेगा। और उसी तरीके से हम क्या कर लेते हैं, पानी डाल करके उस हीट को अब्जॉर्ब करवाने का काम करते हैं। किसके माध्यम से? पानी के माध्यम से। क्लियर है? अगले पॉइंट की ओर हम बात करें, temperature of burning. Temperature of burning mass is reduce. तापमान जो है उसके साथ साथ में हम क्या करने का काम करेंगे, उसके अंदर जो गर्म जलती हुई जो उष्मा होती है या जो मास है उसको हम रेड्यूस करने का जो कार्य है वो करेंगे, जिसके माध्यम से भी जो हीट जो निकलने का काम करती है उसको ठंडा करने का कार्य करेगा। और वो किसके माध्यम से पॉसिबल है, वो है पानी के माध्यम से। ठीक है, वो किसके माध्यम से, पानी के माध्यम से ही पॉसिबल हो पाएगा। क्लियर? अगले पॉइंट की हम बात कर लें, heat flow hot body. Heat flow hot body, thus the cooling medium absorb the heat from the fire. आग जो है हमेशा आगे की ओर गर्म सतह जो होती है या गर्म बॉडी बोल सकते हैं उसकी ओर प्रभावित होने का काम करती है। लेकिन जो ही हमने उसके ऊपर कूलिंग किया, जो ही हमने उसके ऊपर पानी डालने का काम किया, तो उस दौरान क्या करेगा, वो उस हीट को अब्जॉर्ब करने का काम करेगा। और जो ही हीट को अब्जॉर्ब करने का काम किया जाएगा तो उस दौरान भी क्या हो जाएगी, आग बुझने का जो कार्य है वो हो जाता है। ये सारा का सारा जो सिस्टम है वो किसके अंदर होता है, वो कूलिंग जो मेथड होगा उसी के अंदर किया जाता है। क्लियर है? अगले पॉइंट की ओर हम बढ़ते हैं। अगला पॉइंट आ जाता है अपने पास में मेथड के अंदर स्टारवेशन। स्टारवेशन मेथड क्या होता है? इस मेथड के अंदर हम मुख्य रूप से ईंधन की जो सप्लाई होती है उसको हटाने का या कट करने का काम करते हैं। तो स्टारवेशन मेथड में removal of fuel from the scene of fire is now as a starvation. हम आग का जो सीन है वहां से फ्यूल की सप्लाई को कट करते हैं, फ्यूल की जो सप्लाई उसको हटाने का काम करते हैं। उस मेथड को किस नाम से, स्टारवेशन के नाम से, या बोल सकते हैं ईंधन को हटाना, या बोल सकते हैं भूखा मारना, या बोल सकते हैं शुद्ध आवरण। शुद्ध आवरण, ये सारे के सारे जो मेथड हैं वो इसी को हमें बोलने का काम करते हैं। क्लियर है कंसेप्ट? अगले पॉइंट की ओर हम बात करते हैं। इसमें किस तरीके से आप फ्यूल को हटा सकते हैं, तो इसमें removing separating of combustible metal from the fire, जो कंबिस्टेबल जो मटेरियल है उसको हटाया जाता है कहां से, आग से, पहला। दूसरा आ जाता है removal of the fire from the combustible material. पहले वाले के अंदर जो कंबिस्टेबल ज्वलनशील या जो ज्वलनशील या जो भी अपना जो बर्निंग मटेरियल होता है उसको हटाया जाता है, किससे, आग से, फर्स्ट के अंदर। लेकिन दूसरे वाले के अंदर क्या किया जाता है, आग को हटाया जाता है, आग को हटाया जाता है, ठीक है, कंबिस्टेबल मटेरियल से आग को हटाया जाता है, किससे, कंबिस्टेबल मटेरियल से। दोनों एक दूसरे का अपोजिट हो जाते हैं, विपरीत हो जाते हैं, ठीक है। ये मेथड क्या कहलाएगा जी, ये मेथड कहलाएगा अपना स्टारवेशन। अगला पॉइंट की ओर बात करते हैं, स्मूथरिंग मेथड। स्मूथरिंग मेथड क्या होता है कि इस मेथड के अंदर हम ऑक्सीजन की जो सप्लाई है उसको कट करने का काम कर लेते हैं और उसके माध्यम से आग का दम घुटेगा, दम घुटेगा तो आग बुझ जाएगी। स्मूथरिंग में removal of limitation of oxygen from the scene of fire is now as a smothering. हम जो फायर सीन है उसके अंदर ऑक्सीजन की जो सप्लाई है उसको सीमित कर देते हैं, कम कर देते हैं, रेड्यूस कर देते हैं या हटा देते हैं। Now as a method smothering, वो मैं जो मेथड है वो क्या कहलाएगा, स्मूथरिंग मेथड के नाम से उसको जानने का काम करेंगे। इसको हम बोल सकते हैं चाहे दम घोटना, इसको हम दम घोटना बोल सकते हैं, इसी को श्वास रोधन, श्वास रोधन विधि या सांस को रोकना, ये सारे के सारी जो चीजें हैं ना, जो अगर बात की जाए तो कहां पे स्मूथनिंग मेथड के ऊपर ही अप्लाई हो जाएगी। क्लियर है? अगला पॉइंट की ओर मैं बात करता हूं। इसके अंदर क्या करते हैं, minimise the oxygen from the zone of fire. आग का जो जोन है वहां से मिनिमाइज किया जाता है किसको, ऑक्सीजन को। फर्स्ट नंबर। दूसरा जो है point, foam and dry chemical are use for smoothening. अगर हमें स्मूथनिंग मेथड अप्लाई करना ही है fire के ऊपर, तो उसके साथ में हमारे जो अग्निशामक यंत्र हैं वो कौन से यूज में लेंगे, या तो आप फोम यूज में लेंगे या फिर आप ड्राई केमिकल पाउडर यूज में लेंगे। तो ये जो एक्सटिंग्विशिंग मीडिया है वो अपने आप जो है वो किस मेथड से आग को बुझाने का काम करेगा, वो स्मूथनिंग मेथड से आग को बुझाएगा, यानी कि ऑक्सीजन की सप्लाई को कट करके। क्लियर है? तो ये थी हमारी आज की क्लास। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को कर दे लाइक, चैनल को कर दे सब्सक्राइब। नेक्स्ट क्लास के अंदर फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।